हाई एब्रिवन आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नीव वीडियो में नीव एक जानकरी के साथ सो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप अपना मोबाल फोन से ही घर बैठे ओनलाइन किस तरीके से आपना पी एप का पूरा पैसा निकल सकते हैं साथ में आपको यह भी बता हूँगा कि आपका पी एप का पूरा पैसा निकलना से पहले आपको क्या क्या चीजे ध्यन रखना है साथ में आपको यह जानने को मिलेगा 15 जी फॉर्म आपको एपलाई करना है या नहीं करना है साथ में आपको ये भी जनने को मिलेगा कि आपका PF का जो interest मिलते हैं आपको ब्याज मिलता है आपका PF का पैसा का जो ब्याज है ब्याज को निकलने के लिए आपको कौन सा form फिल करना है इस वीडियो में आपको complete रिजन करी मिलेगा सो वीडियो को end तक जोरूद देखना और जनकरी पसन लए तो वीडियो को एक like जोर करेंब लेँ चैनल को आप नए है प्लीच चैनल को subscribe कर लेह और आप लोग वीडियो को like करने में कभी कणजोशी करते हो प्लीच लाइक कर लेहना इससे एक यूटूबर का घुसला बढ़ता है ताकि आगी भी आपको नए नए वीडियो प्रोबाइट करते रहा है तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं पर आपको सर्च करना है यह अपर मेंबर रूटेट कर लेता हूं आप रोटेट कर सकते या नहीं भी कर सकते हैं और alert message को यहाँ से हम cut कर देते हैं यहाँ कर सकते हैं यहाँ से तो next यहाँ पर हम अपना event number की जरिया यहाँ पर login करेंगे पहले तो event number पास्वार्डर capture इंटर करके sign in कर लेते हैं करते next interface कुछ यहाँ पर open हो जाएगा यहाँ पर login second factor authentication और आपकी register mobile नमबर पर एक OTP आया है उस OTP को हम इस OTP box पर इंटर करेंगे और साथ में इस capture को देखने का बाद same to same capture box में capture को इंटर करेंगे capture को इंटर कर लेना है अगर capture आपको समझ में नहीं आता है तो reaction बटन पर क्लिक करके capture को change कर सकते है next submit बटन पर क्लिक करेंगे पर account है यह पर finally login हो चुके है आपका UN number और आपकी नाम यह पर देखने को मिल जाएगा तो सबसे पहले आपको जो जो चीजे ध्यान रखना है आपको पहले बता देता हूं तो सबसे पहले यह पर आपको अपना KYC complete है या नहीं है चेक कर लेना है इसके लिए आपको manage option पर क्लिक करना है next KYC section पर क्लिक करना है next आपको slide on करके नीचे आ जाना है आपको देखने को इसको चेक कर लेना है, अगर complete है, तो कोई problem नहीं है, कोई पर क्लीक करना है, ठीक है next, यहां पर आपको ओशी करना है, कि आपने कितना company में काम किया है, इसकोucheck करने के लिए यहां पर आपको view option पर click करना है next service history पर आपको click करना है आप जीतना भी company में काम करोगे सारे company का member ID यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इन वेक्ति ने जो एकी company में काम किया है तो इसके लिए इनका जो member ID है एकी member ID सो कर रहा है इसको check करने के बाद आभी आपको check कर लेना है आपकी member ID में date of joining and date of exit सही update है या गलत update है आपको check कर लेना है full and final उट्रोल करने के लिए आपको date of exit और date of update होना चाहिए ठीक है कि 3-4 member ID है तो आपको PA balance को 10 पर कर लेना है पूराना वाला PA balance को current member ID में यानि new member ID में नए company में आपको 10 पर कर लेना है यह सब चीजे check करने के बाद आपको एक चीज और ध्यन रखना है आपकी आधरकाट के साथ आपकी mobile number link होना चाहिए और same mobile number आपकी PA account में भी link होना चाहिए ठीक है यह सब चीजे आपको ध्यन रखना है यह चेक करने के बाद आभी आपका बारिया आता है आपको बताऊंगा कि PA का इंट्रेस्ट आपको कैसे उड्रोल होगा ठीक है तो आभी करने के लिए यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल रहा है online service यहाँ पर क्लिक करेंगे next claim from number 31, 19, 10C & 10D पर क्लिक करेंगे next interface कुछ इस तरह के से open हो जाएगा यहाँ पर आप देखते online claim from 31, 19, 10C & 10D next नीचे select down करेंगे यहाँ पर आपकी PA account के साथ जो bank account number link है same bank account number यहाँ पर इंट्र करेंगे bank account number इंट्र करने के बाद next verify option पर क्लिक करेंगे next I agree to the terms and condition यहाँ पर yes बटन पर क्लिक करेंगे next proceed for online claim पर क्लिक करेंगे इस तरह के से open हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं please choose claim form type PF withdrawal, PF advance, pension withdrawal यहाँ पर आपको तीने option मिल जाता है next नीचे seller down करेंगे I want to apply for select claim option पर क्लिक करेंगे यहाँ से only withdrawal form 19 form को हम पहले select करेंगे next option यहाँ पर आता है upload form 15G तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना है तो ध्यान से सुनिएगा ठीक है अगर आप किसी भी company में 5 सल काम किया है और 5 सल काम करने के बाद आपका PF का जो balance से 25,000 से जादा है तो यहाँ पर आपको 15G form apply करने के जोरोत नहीं है अगर आपने किसी भी company में 5 सल से कम काम किया है और आपकी PF का जो amount है 25,000 से जादा है तो यहाँ पर आपको 15G form apply करने की जोरोत है इन बेक्तिने जो है एकी company में 9 सल सार्विस किया है तो इनकी case में 15G form आपलोड करने की जोरोत नहीं है और आप इस चीज को कैसे पता कर सकी आप कितना महीना काम किया है तो जब आप view option पर किलिक करने का बाद service history पर किलिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा date of joining और date of exit को आप जैसे calculation करोगे employee address तो PF member का जो आधर कर्ड में address है address को आप यहाँ पर enter करेंगे साथ में यहाँ पर state आपको select करना है state select करने के बाद next आपको यहाँ पर district select कर लेना है next यहाँ पर city और pin code इंटर कर लेना है हमने address को इंटर कर चुका हूँ print code की साथ next यहाँ पर आप देख सकते upload, scan, copy of checkbook, passbook यहाँ पर आपका bank account का जो passbook है या checkbook है यहाँ पर आपको upload करना है और कितना size होना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते है आपका जो passbook या checkbook का size होगा यहाँ पर आप देख सकते है minimum 100KB से 500KB की अंदर होना चाहिए तो file को upload करने के लिए choose file पर click करेंगे तो next यहाँ पर आपकी phone पर या laptop पर जहाँ पर भी आपकी passbook या checkbook की photo है आपको upload कर लेना है passbook या checkbook को upload करने के बाद आप दुबारत से आपना checkbook या passbook को verify कर सकते है या अप check कर सकते है इसके लिए आपको view option पर click करना है और यहाँ पर आप देख सकते है आपने जो passbook या checkbook का upload किया है याँ पर आप देख सकते है और यहाँ पर आप देख सकते है मैंने अपना pf balance को withdrawal करने के लिए यहाँ पर checkbook या passbook कोई सबी दोने में से कोई भी चीज़े यहाँ पर आपलोट नहीं किया हूं यहाँ पर आप देख सकते हैं चेक करने के बाद आपको नीचे सलैड डाउन करना है next box में checkout करना है और येट आधर OTP पर आपको click करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो भी register mobile number है उस number पर आपको एक OTP receive हुआ है उस OTP को enter OTP box पर यहाँ पर enter करेंगे इंटर करने के बाद next valid OTP and submit claim form पर click करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं online claim request is successfully submitted यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो request है form number 19 यहाँ पर आपका जो 19 form है यहाँ पर submit हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं OTP has been verified EKYC updated and PF final withdrawal claim form submitted successfully on unified portal please click here to view PDF तो यहाँ पर click करने के बाद आप जो इसका जो receiving है आप check नहीं कर पाऊगे तो receiving download करने के लिए receiving पाप्त करने के लिए आपको यहाँ पर दुबारा से online service पर click करेंगे next track claim status पर click करेंगे यहाँ पर आपको tracking ID देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको form type देखने को मिल जाएगा और submit add portal पर यहाँ पर आप देख सकते हैं किस time और कौनसा date पर आपने यहाँ पर apply किया यहाँ पर date और timing यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर current status में यहाँ पर आप देख सकते हैं online claim submit add portal यानि हमने just आभी apply किया हूं form online claim submit add portal show कर रहा है और receiving को download करने के लिए यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल रहा है view PDF इसका नीचे download की icon देखने को मिल र है और यहाँ पर आपको date देखने को मिल जाएगा साथ में आपको time भी देखने को मिल रहा है और साथ में यहाँ पर mobile number साथ में उनका UN number और यहाँ पर नाम देखने को मिल जाएगा साथ में यहाँ पर date of joining and date of exit देखने को मिल रहा है साथ में नीचे आप जैसे select down करोगे bank details देखने को मील जाएगा और से नीचे स्लेट डाउन करो गे तो यहां पर अपने Facebook यह 700 जो भी आपलोड किया है यह पर आपको देखने को मील जाएगा जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं तो तसलिक के लिए मैंने रेसीविंग को नमबर इंटर करेंगे, बैंक अकाउंट नमबर इंटर करने के बाद, next verify बटन पर क्लिक करेंगे, term send condition को accept करेंगे, yes बटन पर क्लिक करेंगे, next नीचे select down करेंगे, जो bank account है, यहापर अपना P.A.P. अकाउंट के साथ मैच हो चुका है, next नीचे select down करेंगे, deposit for online claim पर क्लिक करेंगे, I want to apply for select claim option पर क्लिक करेंगे, यहापर अभी हम only pension withdrawal from 10C को select करेंगे, दुबार से यहापर employ address इंटर करेंगे, address इंटर करने के बाद, next आपको passbook या checkbook को upload करना है, इसके लिए choose file पर क्लिक करेंगे, दुबार से हम यहापर से passbook या checkbook को upload कर लेंगे, हमने यहापर passbook को upload कर चुका हूँ, check करने के लिए आप view option पर click करके check कर सकते है, next नीचे select down करेंगे, box में check out करेंगे, next get other OTP पर click करेंगे, और आपकी register mobile number पर OTP receive हुआ है, उस OTP को enter OTP box पर इंटर करेंगे, OTP इंटर करने के बाद, next valid OTP and submit claim form for click करेंगे, यहापर आप देख सकते है, online claim request is submitted at portal show कर रहे हैं, तो यहापर कुछ सेकंड आपको wait कर लेना है, यहापर आप देख सकते हैं, हमारा जो form C है, यहापर हम apply कर चुके है, यहापर आप देख सकते है, कर सकते हैं, इसको check करने के लिए आपको दुवारा से online service पर click करना है, next यहापर आपको track claim status पर आपको click करना है, यहापर आपको claim ID देखने को मिलेगा, यहापर और यहापर form type देखने को मिल रहे हैं, आप देख सकते हैं, form कर सकते हैं, यहापर आप देख सकते हैं, form number 10C का जो receiving है, यहापर download हो चुका है, और timing and date यहापर आपको देखने को मिल रहे हैं, नीचे seller down करोगे, यहापर आपको देखने को मिल जाएगा, pension fund withdrawal, तो यह आपको समझ में आगे हैं, कि आपको अपना mobile से किस तरीक से पीफ बैलन्स को ऊड्रोल करते हैं, form number 19 and 10C, अभी बात करते हैं, आपका पीफ बैलन्स का जो interest है, interest आप ऊड्रोल किस तरीक से कर सकते हैं, इसके लिए पीफ पास्बुक को open कर लेते हैं, तो यहाप पास्बुक में कर सकते हैं, और यहाप आप देख सकते हैं, इनका जो service से 9 साल है, और 15,000 से ज्यादा amount है, इसके लिए इनकी case में 15G form apply करने के जोरोत नहीं पर आए, ठीक है, आभी आपको पीफ बैलन्स का interest दिखाते हैं, इसके लिए यहाप पर हम 3.0 पर क्लिक करेंगे, नेक्ट पास्बुक option पर क्लिक करेंगे, आपका अगर दो तिन member ID है, तो यहाप पर select member ID option पर क्लिक करके, आप member ID को select कर लेंगे, इनकी case में एकी member ID है, तो select करने के कोई जोरोत नहीं है, next नीचे seller down करेंगे, और यहाप पर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाप आप देख सकते हैं, INT updated और यहाप आपको देखने को मिल रहा है, PA balance का जो interest है, यहाप पर देख से 7,000 और यहाप देख से 4,000, यानि दो column में इनका PA balance का interest मिला है, तो यह जो interest का पैसा है, ब्याज का पैसा है, इस ब्याज की पैसा ऊड्रोल करने के लिए, कोई form apply करने की जोरोत नहीं है, आपने जो form number 19 और 10C apply किया, इसके साथ ही आपकी PA balance, PA balance क जो interest है, या badge है, withdrawal हो जाएगा, इसके लिए आपको अलाग से कोई form बनने का जोरोत नहीं है, pension का balance देखने को मिल रहा है, pension के balance में कोई भी interest या badge नहीं मिलते है, वीडियो में मैं आपको PA final withdrawal करने की जो complete process है, इस वीडियो में मैं आपको दिखाया हूँ, और यह 2024 का new process है, ब पूरा पैसा किस तरीक से निकल सकते है, इस वीडियो में मैं आपको complete process दिखाया हूँ, 2024 की new process दिखाया हूँ, तो यही एक जनकरी आपको साथ शेयर करना था, जनकरी पसंद लेते हो वीडियो को like कर लेना, चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर लेना, आप से फिर मिलते है न आप बेट के साथ तब तब अपना ख्यार लखना, शुरूख शित रहना, तब तब के लिए, बाब बाई